Good evening everybody, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Prime teams में एक बार फिर। मैच नंबर 11 जो होगा कल women's Asia cup T twenty में दोपहर डेढ़ या फिर एक बजे, है ना, साढ़े बारह बजे टॉस होता है, एक बजे मैच स्टार्ट हो जाता है। तो इस मैच की हम बात करेंगे, बांग्लादेश और मलेशिया के बीच ये मैच होगा। ऑब्वियसली बांग्लादेश बहुत स्ट्रॉन्ग साइड है, मलेशिया अभी तक एक भी मैच इस टूर्नामेंट में जीता है नहीं और तीसरा मैच भी जो है अपना हारने की कगार पे होगा बांग्लादेश के अगेंस्ट। वहीं बांग्लादेश के लिए बात करोगे तो बहुत इंपॉर्टेंट मैच इनके लिए बन जाता है क्योंकि पाकिस्तान से हार चुके हैं। अब अगर कंटेंशन में रहना है सेमीफाइनल्स वगैरह के लिए तो सारे मैचेस अब अब इनको जो है जीतने पड़ेंगे। एटलीस्ट मलेशिया जैसी टीम के सामने तो हम बांग्लादेश को फेवर कर ही सकते हैं, ठीक है। अब एक चीज़ जो है मलेशिया की वो ये है कि बिल्कुल भी स्पिन इनके पल्ले पड़ते हैं नहीं। आ, तूबा हसन हो या फिर नशरत संधू हो, उमाइमा सोहेल हो, सब ने खोल दिया था मलेशिया को बॉलिंग फर्स्ट करते हुए चालीस पचास रन बनाने दिए थे और वही सिनेरियो आपको देखने को मिल सकता है अगर बांग्लादेश पहले बॉल डालता है तो। अगर मलेशिया पहले बॉल डालता है तो इंटरेस्टिंग मैच ही बनेगा बांग्लादेश की तरफ से। फिर हमें एक एक्स्ट्रा बैटर के साथ जाना पड़ेगा, एक बॉलर का बॉलर की कुर्बानी देके। अब वो बॉलर कौन होगा और वो बैटर कौन होगा हम बात करेंगे इस वीडियो में। आ, तो टीम बनाने से पहले हम दोनों ही टीम्स की जो है स्टैंडिंग्स देख लेते हैं। स्टैंडिंग्स तो खैर चौथे और पाँचवें पे होंगे दोनों, मलेशिया सबसे आखिरी पे, चौथे पे देखोगे तो बांग्लादेश है और सातवें पे देखोगे तो मलेशिया। हालांकि मलेशिया, यूएई, थाईलैंड तीनों जीते नहीं, लेकिन जो बुरी तरीके से हारे वो मलेशिया, इस वजह से वो सबसे नीचे है ना। बांग्लादेश के दो मैचेस थे, एक तो खैर वीक टीम के साथ था थाईलैंड, तो उन्हें हरा दिया नौ विकेट से, और जब पाकिस्तान जैसी टीम आई तो वो खुद हार गए। तो ये चीज़ है बांग्लादेश के लिए, ठीक है। अब जो लास्ट मैच में Playing11 रही थी वो मैं आपको दिखा दूँ मलेशिया के लिए। मलेशिया ने आ, खेला था लास्ट मैच जो है अपना इंडिया के अगेंस्ट, उसमें देखोगे तो एक सौ इक्यासी खा गए थे और सोलह रन पे दो विकेट थे, बारिश आ गई थी, है ना, तो ये सीन हुआ था। लेकिन वही चीज़ वापस हुई थी कि स्पिन बिल्कुल पल्ले पड़ी नहीं, विनफील्ड दुराई सिंघम वापस जीरो पे आउट हो गई, वान जूलिया जो इनकी कीपर है एक पे, मास अलियासा चौदह इन्होंने ज़रूर बनाए थे, एल्सा हंटर, ये दो बेस्ट बैटर अपनी टीम के लिए, इनके अलावा आप किसी रन एक्सपेक्ट करना मत, ठीक है। तो ये चीज़ हुई थी। बॉलिंग से देखोगे तो सुयादा सिर्फ सोलह साल की हैं, ऑफ स्पिनर, ठीक है। टीम सारे बॉलर्स पिट रहे थे तो मलेशियन कैप्टन विनफील्ड ने सोचा कि आ, क्यों ना इन्हें एक्सपीरियंस दिलाया जाए और दो विकेट उसमें ले गई थी, जिसमें एक कैच भी छूटा था, मतलब तीन विकेट ये ले जाती नूर दानिया सुहादा। रिकॉर्ड्स इनके देखोगे तो ठीक ठाक हैं, दो एक चार शून्य, ठीक है, आ, मतलब ठीक ठाक तो नहीं, खैर आप इन्हें अच्छे रिकॉर्ड्स भी मान सकते हो, लेकिन सिंगापुर जैसी टीम के सामने आए हैं ये जो है इनके स्टैट्स तो उतने मायने रखते नहीं हैं क्योंकि सामने बांग्लादेश है जो यूजुअली स्पिन अच्छा खेलती हैं। तो सुयादा आप चाहो तो पिक कर सकते हो, लेकिन मेरे लिए जो बॉलर्स रहेंगे उसमें आप देखो विनफील्ड दुराई सिंघम क्योंकि डेथ में बॉल डालेगी, अगर फर्स्ट में बॉल डालती है तो ठीक है। शाशा आजमी पूरे चार ओवर आप इनसे एक्सपेक्ट करो, आयना हाशिम से आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, माहिरा क्योंकि मीडियम पेस डाल रही हैं और डेथ में डाल सकती हैं तो माहिरा आप अपनी टीम में ले सकते हो। फर्स्ट बॉलिंग करते हुए जो चार इंपॉर्टेंट आपके लिए हो सकते हैं, जिसमें शाशा, आयना हाशिम, ठीक है, और आपकी जो है विनफील्ड दुराई सिंह कप, कप्तान इनकी, और माहिरा इज़्ज़त इस्माइल, ठीक है, जिसमें विनफील्ड आपको ओपन करते हुए दिख जाएंगे, ये बैटिंग से कंट्रीब्यूट कर सकती है, माहिरा कर सकती है और आयना हाशिम भी ठीक ठाक बैटिंग कर लेती हैं। इनके रिकॉर्ड्स आपको दिखा देंगे आ, कि बैटिंग तो इनकी आ जाती है, लेकिन रन्स अच्छी टीमों के सामने इनसे बनते हैं नहीं, ठीक है। तो ये चीज़ है। अब एक चीज़ आप क्या कर सकते हो कि बांग्लादेश के पास ना राइट हैंडर्स ही राइट हैंडर्स है, तो आप एक लेफ्ट आर्म स्पिनर की तरफ भी जा सकते हो। आप लेफ्ट आर्म स्पिनर कौन हो सकता है आपके लिए? नूर अरियाना नत्सिया। हालांकि थोड़ी सी रिस्की रहेंगे, लेकिन रिस्क है तो रिवॉर्ड है, तो ये चीज़ आप समझ के जा सकते हो। मैं आईना की तरफ जा रहा हूँ, एक लेफ्ट आर्म स्पिनर मेरे पास है तो वो मेरे लिए ठीक है, ठीक है। तो यह है आ, मलेशिया की जो है बॉलिंग। बैटिंग आप देख सकते हो, चार दो नाम मैंने आपको बता दी जो अच्छा करते हैं बैटिंग से, बाकी किसी से आप एक्सपेक्ट करना मत। तो मलेशिया की बात यहाँ हो जाती है। बांग्लादेश को देखोगे तो लास्ट टाइम रन बना नहीं पाए पाकिस्तान के अगेंस्ट, विकेट भी ख़राब था और जो भी था सीन, लेकिन उसमें जो पॉजिटिव्स थे उसमें सलमा खातून ने चौबीस बनाए थे, ठीक है। लता मंडल की बैटिंग आई थी बारह उन्होंने किए, कप्तान निगार सुल्ताना सत्रह उन्होंने किए। लेकिन जो इनके टॉप बैटर्स हैं ना, रुमाना अहमद, फरगाना हक, शमीमा सुल्ताना, जो यूजुअली अच्छा करते हैं, वो तीनों नहीं चले, तो ये हालत हो गई। जिसमें फरगाना भी क्रॉस मारते हुए आउट हुई, शमीमा भी क्रॉस मारते हुए आउट हुई, रुमाना तो खैर लेग बिफोर हो गई थी सीधी सीधी बॉल पे। तो ये चीज़ें आपको मलेशिया के अगेंस्ट देखते देखने को नहीं मिलेगी। मलेशिया के अगेंस्ट आप देखोगे शमीमा भी रन करेगी, फरगाना भी रन करेगी और निगार सुल्ताना भी आपको जो है रन करते हुए दिख जाएगी। मतलब टॉप थ्री आपको रन करते हुए दिख जाएंगे। बॉलिंग से रुमाना अहमद है और फिर फिर जो इनके होल सेल में स्पिनर्स आते हैं, जिसमें सलमा खातून आपके पास हैं, ठीक है, उसके बाद सोहेली अख्तर हैं, नाहिदा अख्तर हैं, संजीदा अख्तर मगाला है, तो सारे के सारे स्पिनर्स आपको बॉल डालते हुए दिख जाएंगे, ठीक है। जिसमें जो वाइटल हैं वो लेफ्ट आर्म स्पिनर्स आपके लिए साबित हो सकते हैं। वैसे तो ऑफ स्पिन के सामने भी मलेशिया ने अपने विकेट्स दिए थे, लेकिन मुझे लगता है कि लेफ्ट आर्म स्पिनर जो न्यू बॉल से बॉल डालें वो आपके लिए बहुत वाइटल है। इसमें संजीदा अख्तर आपके लिए इंपॉर्टेंट है, नाहिदा आपके लिए इंपॉर्टेंट है, सलमा आपके लिए इंपॉर्टेंट है और रोमाना आपके लिए जो है वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये चार बॉलर्स और ऊपर के तीन बैटर्स अगर आप लेके चलोगे तो आपका काम हो जाएगा। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी मेरे लिए जो हॉट फेवरेट्स हैं वो संजीदा अख्तर है और वाइस कैप्टन उनके साथ नाहिदा अख्तर है। आप चाहो रोमाना की तरफ जा सकते हो, आप चाहो सलमा की तरफ जा सकते हो, ठीक है, किसी की तरफ भी आ जा सकते हो। बैटिंग से आप शमीमा की तरफ जा सकते हो जो एग्रेसिव खेलती हैं और तीस चालीस आपको अच्छे करके दे सकती हैं। अब मैं आपको लेके चलता हूँ इलेवन चैलेंजेस ऐप पे, जहाँ पे हम अपनी टीम प्रिपेयर करेंगे। Low entry fees, less competition और एक मिनट की एक्स्ट्रा डेडलाइन आपको सिर्फ यहाँ मिलेगी। आ, जो नज़ारा है कंपटीशन कम होने का वो मैं आपको ऑलरेडी दिखा चुका हूँ, ठीक है। अब विकेट कीपिंग सेक्शन दो तीन चॉइसेस आपके पास मौजूद है, वान जूलिया, निगार सुल्ताना, शमीमा सुल्ताना। आपको कौन सी लेनी है आपको पता होगा, लेकिन पहले जो मेरा मेन फोकस है वो बॉलर्स पे है, तो मैं अपने सारे बॉलर्स ले लेता हूँ। सिसांदा अख्तर मगाला, नाहिदा अख्तर, सोहेली अख्तर, ठीक है, तीनों मैंने ले लिया है। उसके बाद ऑलराउंडर सेक्शन पे रोमाना मुझे चाहिए और सलमा मुझे चाहिए। ये पांच मेरे लिए मस्ट पिक्स हैं, ये पांचों मेरे पास आ गए, ठीक है। छठा जो है मेरा वो रहेगा शमीमा सुल्ताना और सातवां जो है मेरा वो रहेगी फरगाना हक। देखोगे तो मैं निगार को नहीं ले रहा हूँ अपनी टीम में, क्योंकि मलेशिया अगर पहले बैटिंग करता है तो चालीस पचास रन बनाएगा, उससे ज़्यादा की उम्मीद है नहीं। और चालीस पचास में अगर निगार की बैटिंग आ जाती है तो फिर दिक्कत हो जाएगी। लेकिन मुझे लगता है कि शमीमा अर्ली स्ट्राइक्स लेंगे और वो अच्छे रन आपको बना के दे देंगे, ठीक है। शमीमा और फरगाना में आपका काम हो जाएगा।
लेकिन अगर सिनेरियो चेंज होता है कि बांग्लादेश पहले बैटिंग करती है तो उस सिनेरियो में ज़रूर हमें जो है यहाँ से शमीमा सुल्ताना लेना पड़ेगा। अब शमीमा किसी एक बॉलर की जगह आएगा, अगर वो किसी एक बॉलर की जगह भी मैं आपको प्रिसाइज होकर बताऊँ कि किस बॉलर की जगह मैं लूँगा तो वो सोहेली अख्तर हैं। क्यों? क्योंकि बॉल डालने थोड़ा लेट आती हैं और अगर लेट आएंगी तब तक तो मुझे लगता है कि मलेशिया का काम हो जाएगा, है ना। क्योंकि मलेशिया से हम विकेट कहाँ एक्सपेक्ट कर रहे हैं, एकदम बाद में और एकदम टॉप पे। बीच में जो उनकी माँ सलियासा हैं और एल्सा हंटर हैं वो ईजिली विकेट्स देंगी नहीं। तो ईजिली विकेट्स हमें कहाँ मिल रहे हैं? टॉप पे, जहाँ पे संजीदा और नाहिदा बॉल डालनी है प्लस सलमा, और डेथ में भी ये तीनों ही फिर रोटेट होंगी। बीच में कौन बॉल डालेगी? सोहेली अख्तर, रोमाना अहमद। इस वजह से मैं आ, सोहेली को ड्रॉप करने का रिस्क ले सकता हूँ, ठीक है, ये चीज़ है। बाकी जो चार हमें लेने हैं अब मलेशिया की तरफ से, उसमें मैं एल्सा हंटर आपकी मस्त पिक है, आयना हमीज़ा क्योंकि स्पिन डाल रही हैं, है ना, और बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट करके, तो ये दो हो जाएंगे। ऑलराउंडर सेक्शन पे आपके पास विनफील्ड दोराई सिंघम और मास इलियासा, दो चॉइसेस आपके पास आ जाएंगी। तो यहाँ से भी आपको जो है सीन सॉर्ट है, ठीक है। तो ये चार हैं आपके पास जो इंपॉर्टेंट मुझे मलेशिया की तरफ से लग रहे हैं। ये चीज़ कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की अगर बात करूँ तो कैप्टन मैं आपको बता चुका हूँ, बैटिंग फर्स्ट करते हैं तो संजीदा और नाहिदा दोनों की तरफ मैं जाऊँगा। सेफ ऑप्शन आपके पास सलमा खतून का अवेलेबल है, ठीक है। अगर बैटिंग फर्स्ट करती है बांग्लादेश तो फिर मेरी कैप्टन रहेंगी रोमाना और वाइस कैप्टन रहेगी सलमा। ये चीज़ें हैं जो टॉस पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करती है। बाकी आपको जो अच्छा लगता है आप उसकी तरफ जा सकते हो। अगर मैं ये दोनों पे रिस्क ना लूँ और एक पे भी मुझे रिस्क लेना पड़े तो कैप्टन तो मेरी संजीदा ही रहेंगी, वाइस कैप्टन चाहे मेरी फिर सलमा खतून हो जाए, ठीक है, ये चीज़ भी हो सकती है। लेकिन अगर थोड़ा सा भी रिस्क ले सकते हो, रिस्क प्रेफर करते हो, रिस्क अच्छा लगता है, या फिर चार पाँच मेंबर छः मेंबर वाली लीगें खेल रहे हो तो ज़रूर संजीदा और नाहिदा के साथ ही आप जाना, ठीक है, क्लीन स्वीप आपको करवा सकती है। तो ये मेरी स्मॉल लीग की टीम, उम्मीद करता हूँ कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। टीम से ज़्यादा बेहतरीन जो आपको चीज़ समझ में आनी चाहिए वो है कॉन्सेप्ट, कि किस कॉन्सेप्ट से आप टीम बना रहे हो, ठीक है। तो ये मेरा कॉन्सेप्ट है, आपका कुछ अलग हो सकता है। रिकॉर्ड्स मैंने आपको बता दिया है, कौन प्लेयर क्या कर सकता है पोटेंशियल के हिसाब से, वो भी मैंने आपको बता दिया है। तो अब मैं सीधा मिलता हूँ फाइनल टीम्स लेके टेलीग्राम चैनल पे, आप लोग भी वहाँ पहुँच जाओ और वीडियो लाइक नहीं किया तो वो कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना। तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day.